हेलो दोस्तों, welcome back to my channel the girls diary. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे angrakha फॉर babies. जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मैंने बच्चों के लिए TULIP SALWAR की वीडियो बनाई थी, जैसा कि आपने देखा था, तो इसी के ऊपर का हम टॉप बनाएंगे angrakha स्टाइल का। तो इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए, अच्छी लगे तो Like करें और channel को Subscribe करें। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ये कपड़ा ले लिया, इस तरीके से इसे डबल फोल्ड कर लिया है और इसके ऊपर हम टॉप की cutting करेंगे फॉर babies. तो ये बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले से मैंने सिंगल फोल्ड करा, फिर डबल फोल्ड करा और अब इसके ऊपर हम निशान लगाना शुरू करेंगे। तो पहले मैं टोटल लेंथ का निशान लगा रही हूँ कि मुझे टॉप की जो लेंथ रखनी है वो कितनी रखनी है। तो जो टॉप की जो लेंथ रखनी है मुझे वो रखनी है टोटल सात इंच और आधा इंच मैं रख रही हूँ मार्जिन के लिए, क्योंकि वो सिलाई में जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, आधा इंच जोड़ने के बाद मैंने साढ़े सात इंच पर निशान लगा दिया है। तो जो मुझे सात इंच चाहिए मैं उस पर भी निशान लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर हम निशान लगा लेते हैं सात इंच पे। तो जो भी जिसके जिस बेबी के लिए आप बना रहे हो, जिस बच्चे के लिए तीन साल चार साल जिस बच्चे के लिए बना रहे हो, तो उसके अकॉर्डिंग उसका नाप लेकर आप बना सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, शोल्डर का निशान लगा लिया है मैंने। तो शोल्डर लिया है मैंने चार इंच और आर्मोल भी मैं लूँगी चार इंच। तो इस तरीके से हम इसको मिला लेंगे आपस में। और यहाँ से अब हम लेंगे चेस्ट का नाप। तो चेस्ट जो है हमें लेना है पूरा पाँच इंच। तो पाँच इंच में मैं आधा इंच मार आधा इंच ऐड करके मार्जिन का साढ़े पाँच इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। और इस तरीके से इसको सर्कुलर शेप दे देंगे स्लीव का और इसको स्ट्रेट सीधा मैं मिला लूँगी। अब हम गले की चौड़ाई का निशान लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई मैंने ढाई इंच लिया हुआ है, तो ढाई इंच पे निशान लगा देंगे। और उसके बाद हम बैक गले का निशान लगाएंगे। तो बैक गले का निशान मैं डेढ़ इंच लगा रही हूँ कुछ, और इसको हम एक सर्कुलर शेप दे देंगे इसको मिलाने के बाद, जैसा कि आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम फ्रंट गले का निशान लगाएंगे इसी में। तो फ्रंट के लिए मैं चार इंच का निशान लगा रही हूँ, चार इंच की गहराई रख रही हूँ। तो इसको भी हम इस तरीके से मिला लेंगे। एकदम हमें इसको वी नहीं रखना है और एकदम हमें इसको राउंड भी नहीं करना है, दोनों ही हल्का सा राउंड और वी में हमें इसे रखना है डिज़ाइन को। तो अब हम इसकी cutting कर लेंगे। cutting करते समय सबसे पहले हम बैक वाले पार्ट की cutting करेंगे नेक के, और उसके बाद हम फ्रंट वाले पार्ट की करेंगे। तो पहले मैं बैक वाला पार्ट कट कर लूँगी और बैक वाला पार्ट अब हम अलग कर लेंगे और फ्रंट वाले पार्ट को इसी तरीके से वापस फोल्ड कर लेंगे और इसको अब हम कट कर लेंगे। तो angrakha स्टाइल में जो भी जो cutting होती है, अब यहाँ से इसमें ध्यान देने वाला है कि इसकी cutting होगी कैसे। पहले हम इसके स्लीव्स की फ्रंट वाले को थोड़ा सा डीप कर लेते हैं, हाफ इंच का अंदर की साइड गैप देकर इसको cutting कर लेंगे।
तो गाइज़ ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट हो गया है और जो इसका हमने कट करा था वो बैक वाला पार्ट था, ये बैक वाला पार्ट हो गया है हमारा। तो अब हमें फ्रंट वाले पार्ट में कुछ डिज़ाइन बनाना है जिससे ये अंगरखा इसमें स्टाइल क्रिएट होगा। तो इसको हमें इस तरीके से रख लेना है और उसके बाद ये जो गला है इसके लेफ़्ट वाले साइड में, राइट से लेफ़्ट वाले साइड की तरफ आपको जाना है, दाएँ से बाएँ की तरफ, और उसको इस तरीके से कॉर्नर को मिलाना है, कुछ इस तरीके से शेप देते हुए इस तरीके से मिला लेना है। तो जिस किनारे पे हमने मिलाया है इसको, यहाँ पर मैंने दो इंच का गैप दिया हुआ है, तो इसको मैं अच्छे से डार्क कर लेती हूँ, मिला लेते हैं इसको हम। तो कुछ इस तरीके से आप बहुत ही इसको आसानी से इस डिज़ाइन को क्रिएट कर सकते हैं और पहनने पे काफ़ी सुंदर लगता है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से दो इंच का गैप है। अब इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद देखेंगे हम यहाँ पे कहाँ तक कट लगाना है। तो इस तरीके से मैंने इसे फोल्ड कर लिया है और यहाँ से तीन इंच का गैप देंगे हम इसमें। अगर बड़ों का है तो आप चार इंच का गैप दे लें, तो मैं इसमें तीन इंच का गैप दे रही हूँ और इस लाइन को भी हम मिला लेंगे इस ऊपर वाली लाइन से। इस तीन इंच का गैप देने के बाद इसको हम मिला लेंगे और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे इसी लाइन पे। तो हमने इसकी कटिंग कर ली है। तो ये हमारा टॉप का एक साइड का पार्ट हो गया बांधने के लिए। अब हमें इसके दूसरे साइड की कटिंग करनी है। तो सेम ऐसे ही हमें एक प्लेन कपड़ा ले लेना है इसके दूसरे वाले पार्ट को कट करने के लिए। तो हम उसको लेकर और उसके ऊपर सेम ऐसे ही कपड़े को रखकर उसकी कटिंग कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये कपड़ा ले लिया है और इन सब कपड़े को मैंने पहले से ही आयरन करके प्रेस करके रख लिया था ताकि इसमें कहीं से सिकुड़न ना हो, सिलवटें ना हो। तो इस तरीके से रखकर मैं डायरेक्ट अब इसमें कटिंग करूँगी। आप चाहें तो आप चौक से निशान लगाने के बाद कटिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से पहले मैं इसमें कटिंग कर लूँगी और नीचे वाला बॉटम पहले हम नापेंगे और उसके बाद कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से इसको हम मिलाते हुए काट लेंगे। एंड गाइज़ आपने मेरा पुराना वाला वीडियो देखा होगा बच्चों के लिए जो मैंने TULIP SALWAR की CUTTING करा था, तो वो भी आप देख सकते हैं अगर आपने देखा नहीं हो तो, और मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ तक हो गया। अब हमें जो टोटल लेंथ लेनी है बॉटम की वो यहाँ तक लेना है। इसे मैं नाप लेती हूँ और इस तरीके से मैं निशान भी लगा ले रही हूँ। आपको इंची टेप के थ्रू भी मैं दिखा दे रही हूँ इसकी टोटल लेंथ कितनी है। तो इसकी जो टोटल लेंथ है वो इलेवन इंच है और इस तरीके से हम इसको शेप दे लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये इलेवन इंच है टोटल। तो मैंने मिला लिया है दोनों को और इस तरीके से अब मैं इसको काट लूँगी इसको मिलाने के बाद।
तो ये हो गया है, इसका दोनों पार्ट हो चुका है। ये बैक वाला पार्ट हो गया हमारा और ये फ्रंट वाला पार्ट हो गया। तो फ्रंट वाले पार्ट में ये इस साइड रहेगा जो एंड तक मिल रहा है, कॉर्नर तक, दूसरे वाले कोने तक मिल रहा है। और ये वाला जो रहेगा इसका दूसरा वाला साइड, उसमें हल्का सा गैप रहेगा जहाँ पे डोरी लगेगी। एंड गाइज मैं अलग अलग टाइप के जो अंगरखा में थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होकर अलग अलग डिज़ाइन होते हैं, मैं वो सारे ही बना के वीडियो डालूंगी। कुछ पाकिस्तानी स्टाइल्स डिज़ाइन भी आजकल काफ़ी चल रहे हैं तो मैं वो भी डाल दूँगी बनाकर। जैसा कि आप देख सकते हैं तो ये इस तरीके से हो गया है। अब हमें इसमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स की कटिंग करने के लिए मैंने सिंगल फोल्ड कपड़े को बिछा लिया है एक बार और इसको मैं दोबारा बिछा लूँगी। इस तरीके से ये डबल फोल्ड हो गया है। तो इसको पहले हम कटिंग कर लेंगे और इसको डबल फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद हम स्लीव्स की कटिंग स्टार्ट करेंगे। तो जितना मुझे ज़रूरत था मैंने उसके अकॉर्डिंग कपड़ा काटा है और अब हम इस पर निशान लगाएंगे। तो पहले आर्मोल नापेंगे कि हमने आर्मोल का कितना निशान लगाया था। तो आर्मोल जैसा कि आपको याद होगा ये चार इंच था, तो चार इंच पे मैं निशान लगाऊंगी पहले। तो चार इंच में मैं आधा इंच जोड़कर साढ़े चार इंच पे निशान लगाऊंगी। तो अब हम नीचे से निशान लगाएंगे। तो यहाँ से डेढ़ इंच है तो मैं दो इंच पे निशान लगा दूंगी, आधा इंच जोड़कर। दो इंच पे निशान लगाने के बाद इसमें हम स्लीव्स का शेप दे देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर से भी आधा इंच मैंने ऐड करा और नीचे से भी आधा इंच ऐड करके इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। तो इस तरीके से मैंने इसमें शेप दे दिया है। अब हम बॉटम का निशान लगाएंगे स्लीव्स के। तो स्लीव का जो बॉटम है वो मुझे साढ़े तीन इंच पे निशान लगाना है, तो साढ़े तीन इंच पे मैं इसको निशान लगा लूँगी। जितना भी आपका बॉटम हो उसके अकॉर्डिंग नाप कर एक दो इंच एक्स्ट्रा रख कर आप उस पर निशान लगा सकते हैं। और इसको हम मिला लेंगे और then इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग हो जाने के बाद इसको हम अलग कर लेंगे। चाहे तो आप एक साथ रखकर बीच में इसके कट लगा दें, तो मैंने अलग-अलग कर लिया इन दोनों को और इसके बीच वाले पार्ट में कट लगा लूँगी। ऐसे ही इसके ऑपोजिट वाले पार्ट में भी इसमें बीच में कट लगा लूँगी और दोनों को मिलाते हुए कुछ इस तरीके से, इस तरह से। और इसका फ्रंट वाला जो पार्ट है इसको डीप कट कर लेंगे। तो ये हमारा हो गया है इस तरीके से कटिंग इसकी कंप्लीट स्लीव्स की। और ये बिल्कुल इसमें फिट हो जाएगा जब इसकी हम सिलाई करेंगे। उसमें भी आप देख लेंगे कि बिल्कुल सही से स्लीव्स अटैच हो चुके हैं। तो अब हम इसके नीचे का बॉटम जो हमें स्कर्ट जो घेरा लगाना है तो उसके लिए कपड़ा मैंने ये ले लिया है। तो इसकी मैं टोटल लेंथ आपको बता देती हूँ कितनी है।
तो ये डबल फोल्ड कपड़ा रखा हुआ है मैंने, तो टोटल लेंथ जो है इसकी अड़तीस है। तो आप अपने अकॉर्डिंग घेरे के लिए कपड़ा ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो मैंने इतना ले लिया है। और अब हमें इस नेक के लिए कुछ पट्टियाँ काटनी होंगी, तो इसके लिए काट लेते हैं और इस वाले पार्ट के लिए भी काट लेंगे। तो कुछ आड़ी पट्टियाँ, तिरछी जो पट्टियाँ जिसे कहते हैं हम, वो काट लेंगे और इसके लिए सेम इसी शेप का कट कर लेंगे। तो पहले इसका कट कर लेते हैं। तो इसके लिए हम तिरछी पट्टी काट लेंगे। तो इसके दूसरे वाले पार्ट के लिए ऐसे ही कपड़ा रखकर इसके ऊपर हमें रख के निशान लगा लीजिए, उसके बाद काट लीजिए, या फिर ऐसे मैं डायरेक्ट काट ले रही हूँ। तो इसको ऐसे काट के मैंने पट्टी निकाल ली है। तो चलिए अब इसकी स्टिचिंग शुरू करते हैं। उम्मीद है यहाँ तक आपको वीडियो सही से समझ में आया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाला angrakha का दोनों आमने सामने का जो पार्ट था, इसकी जो हमने पट्टियाँ काटी थी, तो इसको इसके ऊपर रखकर हमें पहले सिल लेना है इसे। तो उसको हम सिल लेंगे। तो ये रही पट्टी, इसको ऐसे रख के हम सिल लेंगे और इसके ऑपोजिट वाले में जो तिरछी पट्टी जो हमने काटी थी उसको भी रखकर सिल लेंगे। तो इसको पहले मैं सिल लेती हूँ किनारे से किनारे मिलाते हुए। तो डोरी मैंने पहले से बना के रखी हुई थी इसके कॉर्नर में लगाने के लिए, तो सेम ऐसे ही मैंने दो डोरी कटिंग करके बना कर रखा हुआ है। तो यहाँ पर हमें एकदम किनारे पे रख लेना है कुछ इस तरीके से, एकदम कॉर्नर पे, और उसको रख के सिलाई लगा लेना है हमें। तो इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेने के बाद इसको हम पलट लेंगे अच्छे से, एकदम किनारी इसकी बाहर निकाल कर डोरी अच्छे से फिनिशिंग के साथ कर लेने के बाद। और इसके ऊपर आप चाहें तो प्रेस कर लें और पीछे वाला जो पार्ट है उसमें यहाँ पर कट लगाएंगे इस किनारी पे इस तरीके से, और इसकी तुरपाई हो जाएगी और उसको फोल्ड कर लेंगे। तो अब चलिए अब इसका दूसरा वाला पार्ट सिलते हैं। इसके लिए हमने तिरछी पट्टी कट करा था, तो तिरछी पट्टी को इसके ऊपर हमें रख कर सिलाई लगा लेना है और सेम उसको भी हमें पलट कर उसके ऊपर तुरपाई कर लेनी है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मैंने इसको पलट लिया है और इसको तुरपाई भी कर ली है इन दोनों वाले पार्ट पे। इसको हम प्रेस कर लेंगे तो एकदम अच्छे से ही काफ़ी सुंदर नज़र आएगा। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया ये प्रोसीजर। अब इसके किनारे जो है हमें आपस में मिलाकर दोनों किनारों को इस तरीके से सिल लेना है, इस तरीके से रखकर, ताकि जब हम इसके नीचे का स्कर्ट सिलें तो ये इधर उधर ना हो। तो इस तरीके से मैंने इसको सिल लिया है। और अब हम इसका बैक वाला पार्ट लेंगे और बैक वाले पार्ट में भी गले का डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसके लिए भी मैंने तिरछी पट्टी काटी हुई थी, तो इसको भी हमें रख के सिल लेना है और पलट लेना है। आप चाहें तो इस पर भी तुरपाई कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा फोल्ड करके कुछ इस तरीके से इस पर भी मैं सिलाई कर दूंगी इसकी। तो ये भी हमारा कंप्लीट हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अब दोनों को हमें शोल्डर को मिला लेना है और उसके बाद इस पर सिलाई कर लेनी है।
तो इस तरीके से हम इसको रख लेंगे। पहले सीधा वाला पार्ट अंदर रखेंगे और इसका भी सीधा वाला पार्ट हमें अंदर रखना है। दोनों के उल्टे वाले पार्ट हमें बाहर रखना है और शोल्डर दोनों के मिलाते हुए उसे हमें सिल लेना है। तो इसको मैं सिल लूँगी और कोशिश करेंगे इसके ऊपर डबल सिलाई करें ताकि ये पक्की सिलाई हो जाए। तो इसको भी मैंने सिल लिया है और अब हम इसके स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो फ्रंट वाले पार्ट में हमने डीप कट करा था। जैसा कि आपको मालूम होगा कि बाजू का फ्रंट वाला पार्ट जो डीप जिसमें हमने गहरा कट करा होता है उसे हम आगे रखते हैं, तो उसको मैंने आगे रखते हुए इसको सिल लिया है। और आप सिलाई होने के बाद इसको देख सकते हैं, इसमें बिल्कुल ये कॉर्नर जो है इसका छोटा बड़ा नहीं हुआ, एकदम अच्छे से फिट हो गया। और इसका बॉटम को भी अब हम सिल लेंगे। अगर गलत स्लीव्स की कटिंग होती है तो वो सही से फिट नहीं बैठता है, छोटा या बड़ा हो जाता है, बट यहाँ पर एकदम अच्छे से ये इसकी सिलाई हो गई है। और अब हम इसके नीचे की स्कर्ट की स्टिचिंग करेंगे। तो इसके ऊपर हम कच्ची कच्चे टाके की सिलाई हमें मारनी है और इसके इसके बॉटम के अकॉर्डिंग इसे हमने फिट कर लेना है। तो मैंने इसके अकॉर्डिंग पहले कच्चा सिलाई, बड़े टाकों की सिलाई मारकर इसके बॉटम के अकॉर्डिंग इसको फिट कर लिया है, एडजस्ट कर लिया उसके अकॉर्डिंग। और अब हम इसको इस तरीके से रखकर दोनों साइड से किनारे मिलाते हुए इसे सिल लेंगे दोनों स्कर्ट के साइड को। तो चलिए इसको पहले हम सिल लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसे सिल लिया है इस तरीके से। और स्कर्ट के नीचे के बॉटम को भी हम सिल लेंगे फोल्ड करके। और अब हम यहाँ से मिलाते हुए इसको सिलना स्टार्ट करेंगे दोनों कॉर्नर्स को इस तरीके से। मैं फ्रंट वाला पार्ट अपने ओर रख ले रही हूँ और इसके दूसरे वाले साइड में जो है हमें डोरी लगाना है, तो मैं आपको दिखा दूँगी वीडियो में। इस कॉर्नर पे हमें डोरी लगाना है, तो यहाँ पर जितना ये सामने है इसी के अकॉर्डिंग सामने हमें रखना है। तो यहाँ पे मैं एक चौक से निशान लगा लेती हूँ कि यहाँ पर हमें डोरी लगाना है इस तरीके से। तो अब हम इसको सिलना शुरू करेंगे। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं बिल्कुल छोटा बड़ा नहीं हुआ, एकदम अच्छे से इसकी सिलाई हो गई है और काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है ये बनने पे। तो यहाँ पर हमें डोरी रख लेना है और यहाँ पर एक दो पक्की सिलाई चला देनी ताकि ये खुले ना खींचने या बांधने पर, इस तरीके से। तो गाइज़ आपने देख ही लिया angrakha style frock को बनाना कितना आसान है। इस तरीके से आप बड़ों का, बच्चों का, सबका इसी तरीके से सेम तरीके से मेज़रमेंट लेने के बाद आप इसको कटिंग करके सिल सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। और भी अंगरखा के थोड़े अलग अलग स्टाइल्स हैं तो मैं उनको भी बनाऊंगी वीडियोस में, तो वो भी आप देखिएगा। अगर आपको आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर Share कीजिएगा।
और कमेंट में बताइएगा कि अगला वीडियो क्या बनना चाहिए। So thank you guys video को एंड तक देखने के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुली रेडी हो गया है। तो इसको मैं प्रेस कर दूंगी तो ये काफ़ी और अच्छा लगेगा और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आ जाएगी इसके अंदर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसका पिंक कलर का लटकन कितना सुंदर लग रहा है इसके ऊपर। और इसके नीचे का धोती जो मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि किस तरीके से हमने बनाया था, तो उसकी वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो भी देख सकते हैं। और ये इसके टॉप की वीडियो हो गई।